Hello and welcome friends, Microsoft Excel 365 सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel 365 की। यहाँ पर देख सकते हैं दो चीज़ें लिखी हुई हैं, यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा गया है एक नंबर, ठीक है। तो एक फार्मूला होता है ऑफिस 365 में, जिस फार्मूले का नाम है इज टेक्स्ट। तो आप यहाँ पे इज प्रेस कीजिए और फिर टी ई प्रेस कीजिएगा तो इज टेक्स्ट फार्मूला अपने आप शो होने लगेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इज टेक्स्ट फार्मूला शो भी हो रहा है। तो हमें क्या करना है, इज टेक्स्ट फार्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, पहले सूरज जो ये लिखा हुआ है इसको सेलेक्ट करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ। देखिए रिजल्ट आपको क्या मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं ये ट्रू इवेल्युएट कर रहा है, यानी रिजल्ट में क्या दे रहा है, ट्रू दे रहा है। हम क्या करते हैं, इसको ड्रैग कर लेते हैं, ठीक है। ड्रैग करने का तरीका बहुत आसान है, ये फिल पे जाइएगा और यहाँ पर इसको नीचे ड्रैग कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो 44 है ये तो कोई टेक्स्ट वैल्यू है नहीं, ये तो एक नंबर है, तो इसे ये इवेल्युएट कर रहा है फॉल्स में, और ऊपर जो है टेक्स्ट है तो इसे ये इवेल्युएट कर रहा है ट्रू में, ठीक है। क्या होगा कि अगर हम टेक्स्ट और नंबर दोनों लिख देते हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये टेक्स्ट भी लिख दिया और यहाँ पे नंबर भी लिख दिया, ऐसे कंडीशन में ये इवेल्युएट करेगा ट्रू, क्योंकि इसमें टेक्स्ट तो है ही है, ऐसा तो है नहीं कि टेक्स्ट इसमें नहीं है, केवल नंबर ही है। लेकिन जैसे ही आप केवल नंबर इसे बनाएंगे तो ये बन जाएगा फॉल्स। तो ये देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली फॉल्स बन जा रहा है। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.